Class tenth Maharashtra board Marathi subject English medium fourteen lesson number fourteen बीज पेरले गेले। इस लेसन का नाम है बीज पेरले गेले एंड इसके ऑथर हैं जो कि लेखक हैं चंदू बोर्डे। चंदू बोर्डे भारत क्रिकेट के बहुत ही फेमस खिलाड़ू हैं और इन्होंने जो समिति के अध्यक्ष भी इनको चुना गया था। और इसके बारे में एक और चीज़ बात की जाए तो चंदू बोर्डे अपने बचपन के बारे में बता रहे हैं, ये क्रिकेटर भी हैं तो ये अपने बचपन के बारे में बता रहे हैं। क्या बता रहे हैं कि बचपन में उनको क्रिकेट का शौक़ कैसे लगा, किस तरीके से उनको क्रिकेट खेलने की अंदर से रुचि निर्माण हुई और कैसे क्रिकेट खेलने का ये बीज उनके मन में बोया गया और किस तरीके से आज वो इस नतीजे तक पहुँचे। आज वो जो सफल हुए हैं तो कैसे हुए हैं, ये सब हम बारे में जानेंगे चंदू बोर्डे साहब के बारे में। तो वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिएगा। स्टार्ट करते हैं हमारा लेक्चर जो कि है माझ्या बालमित्रांनो, मी तुमच्या एवढा होतो। मेरे प्यारे बच्चों, जब मैं तुम्हारे एज का था तेव्हा अगदी तुमच्यासारखंच खेळ कर, तो मैं तुम्हारे जैसे ही क्रिकेट खेलता था। खोडकर व उपद्व्यापी होतो, मतलब कि मस्तीखोर भी था। माझा जन्म पुण्यातच एक गरीब कुटुंबात झाला। मेरा जो जन्म पुणे में पुणे में एक छोटे से गरीब घर में हुआ। माझे वडील त्यावेळेस पोलीस खा खात्यामध्ये तुटपुंज्या पगारावर नोकरी करत होते। मतलब कि पुलिस की ड्यूटी थी उनकी, तो छोटे से हवलदार नहीं रहते क्या, उसमें मेरे पिताजी थे और छोटी सी सैलरी भी मिलती थी। तेव्हा साहजिकच गरीब कुटुंबाच्या वाट्याला येणारे सारे कष्ट व दुःखे आम्ही भोगत असत। जैसे नॉर्मल गरीबों को दुख और रहता है, वैसे ही हम फैमिली वालों को भी दुख और कष्ट थे। हम लोगों ने वो सब सहन किया है, झेला है। अशा परिस्थितीत वडिलांना आम्हा मुलांसाठी खेळणी विकत घेणे शक्यच नव्हते। और हमारी मेरे पेरेंट्स की पगार कम थी, इसलिए मेरे पिता को हम लोग को खेलने के लिए सामान लाना पॉसिबल नहीं था। दुसऱ्या मुलांच्या हातात खेळणी पाहून आम्हाला त्यांचा हेवा वाटत होते असे। मतलब कि दूसरे बच्चे जब हमारे सामने खेल रहे थे, उनके पेरेंट्स लोग उनको खिलौने ला के दे रहे थे, तो हमें लग रहा था कि हमें भी काश मिल जाए, हमें भी वो खिलौने मिल जाए खेलने को। तरी पण गल्लीतील मुलांना जमा करून उन्हातान्हात विटी दांडू खेळणे, और इसीलिए हमको कुछ मिलता नहीं था तो हम जो गली थी हमारी जहाँ पे हम रहते थे, तो गली के जितने भी बच्चे थे सब लोग मिल के हम लोग विटी दांडू एक गेम होता है वो हम खेलते थे। पतंग उड़ाते थे, पतंग उडवणे, कधी मधी कॅम्पमध्ये कैंपमधील कॅनॉलमध्ये चोरून पोहणे पोहणे मतलब कि वहाँ पे तैरने का रहते ना तो वहाँ पे कभी कभी जाके स्विमिंग करते थे। कैऱ्या पेरू पाडून त्याच्या यथेच्छ स्वाद घेणे और उसका टेस्ट लेते थे हम कि कैऱ्या है जैसे कैऱ्या मतलब कि वो जो पेड़ में आम का छोटा छोटा नहीं रहता क्या वो कैरिया कैऱ्या उसको बोलते हैं कैरी बोलते हैं। घरात जळणासाठी आणलेल्या लाकडातून बॅट व स्टॅम्प तैयार करने लकड़ी लेकर आते थे और फिर उसका बैट बनाते थे हम लोग खेलने के लिए। कुठून तरी जुना पुराना बॉल पैदा करून क्रिकेट खेळणे मतलब कि कहीं से भी पुराना बॉल बना लिया जाता था कपड़े का जैसे और ऐसे बॉल बना के हम लोग बैट बना के खेलते थे। असा माझ्या दिवसाभराचा कार्यक्रम असायचा मतलब पूरा दिन हम ये सब करते रहते थे क्योंकि हम छोटे थे ना। संध्याकाळी घरी येईपर्यंत माझ्याबद्दल बऱ्याच तक्रारी आईच्या कानावर आलेल्या असायच्या। जब तक पूरा दिन मैं खेलता रहता था जब शाम को घर पे आता था तो माँ मेरे माँ को बहुत सारे लोग आसपास के तकरारी मतलब कि शिकायतें करते थे लोग। मेरी माँ के कान में रोज मेरी शिकायत जाती थी। दिवसभराच्या खेळाने भूक तर खूपच लागलेली असायची। पूरा दिन खेला इसलिए बहुत मेहनत जैसे की हो बहुत भूख लगती थी। घरात पाऊल ठेवतो न ठेवतो तोच पाठीवर धम्मक लाडू व चाप चापट पोळ्यांचा यथेच्छ वर्षाव व्हायचा। जैसे ही घर पे एंट्री की खेल के आया भूख बहुत जोर से लगी है जैसे एंट्री के वैसे ही पीठ में एकदम मस्त बजाती थी फटके मिलते थे और चप्पट पोळ्यांचा मतलब कि एकदम नहीं क्या थोबड़े में मारने का ऐसा चपटा वगैरह मिलता था। ऐसे लगता था मानो मारने की वर्षा ही हो रही है मुझ पे। मग मी घरात एका कोपऱ्यात जाऊन रडत बसायचं। अब मारा है तो ऑफकोर्स मैं एक छोटे बच्चे जैसा जाके एक कोने में घर के कोई एक कोने में जाके बैठ के रोने लगता था। तिथेच झोप लागायची और वैसे ही फिर मैं सो जाता था आणि जाग यायची ती आईच्या प्रेमळ कुशीत। और जब मैं उठता था सो के तो क्या देख रहा हूँ कि माँ की गोद में मस्त उठा हूँ। नंतर माझ्या वडिलांची बदली वाटगावला झाली। अब मेरे मेरे आपको तो पता है कि मेरे पेरेंट्स पुलिस में थे तो मेरे पिता की जो ड्यूटी है वो वाटगांव में हो गई। त्याचा परिणाम असा झाला की मला व माझ्या थोरल्या भावाला शाळेसाठी पुण्यातच काकाकडे राहावे लागले। और इसलिए ये परिणाम इसका इफेक्ट ये हुआ कि मेरे पापा का ट्रांसफ़र हुआ और that's why मुझे और मेरे भाई को पुणे में हमारे काका के इधर रहना पड़ा। त्यावेळेस मी अवघा नऊ दहा वर्षाचा असेन और उस टाइम पे मैं नौ दस साल का ही था। त्या लहान वयात आई वडिलांपासून दूर राहणे माझ्या जीवावर येई। मतलब माँ बाप से दूर रहना मेरे लिए बहुत डिफ डिफ़िकल्ट था। खूप रडायला यायचे अकेले था तो बहुत रोने जैसा फील होता था। पण त्यांचा काही उपयोग व्हायचा नाही। पर रो के भी क्या मतलब कुछ फ़ायदा तो था नहीं। हट्टीही करून बघितला मैंने बहुत जिद भी की पण व्यर्थ पर कुछ भी फ़ायदा नहीं हुआ मुझे जाने को तो मिला नहीं। आम्हाला सोडून जाणे आई वडिलांच्याही जीवावर आले होते। मतलब माँ बाप भी मुझे छोड़ के जाना नहीं चाहते थे, बट मेरे फादर का ट्रांसफ़र हुआ, that's why उनको जाना पड़ा। वो चाह के भी मेरे पास नहीं थे। परंतु मुलाने चांगले शिकावे, मेरा बच्चा अच्छे से शिके, अच्छे से पढ़ाई करे, मोठा ऑफिसर व्हावे, एक बड़ा अफसर बने व घराण्याचे नाव उज्ज्वल करावे, घर का नाम उज्ज्वल करे, नाम बढ़ाए, या उद्देशाने त्यांनी कसेबसे मन घट्ट करून आमचा निरोप घेतला। मतलब कि इस उद्देश्य से उन्होंने हमको पुणे में रखा था और जैसे तैसे वो सब्र कर रहे थे, हमें दूर रखा था। त्यानंतर माझ्या आयुष्याला एक निराळेच वळण लागले। ये जो सीन था, ये जो टाइम था, उस टाइम पे मेरे एक लाइफ में एक नया ही मोड़ आ गया। माझे चुलते पुण्याच्या वाय एम सी एच्या कंपाऊंडमध्ये राहत असत। हम लोग पुणे में जो चुलत लोग थे ना, उनके उधर हम लोग कंपाउंड में रहने लगे। ही संस्था तो उसमें हमको डाल दिया गया। ही संस्था खेळाकरिता प्रसिद्ध असल्या कारणाने बरेच लोक या संस्थेत सभासद होते। ये जो एम सी ए, ये जो कंपाउंड था, ये एक ऐसी संस्था थी कि यहाँ पे बहुत सारे लोग रहते थे और यहाँ पे खेल के लिए बहुत प्रसिद्ध लोग भी इस संस्था के सभापति, सभासद भी थे। रोज सकाळ संध्याकाळ ज्यांना जसे जमेल त्याप्रमाणे ते खेळायला येत असत। मतलब जिनको जैसा जम रहा है वैसे टाइप का आके यहाँ पे सब लोग खेलते थे। साहजिकच याचा परिणाम माझ्या बालमनावर होई और हर कोई खेलता था, इसलिए मेरे बचपन से खेल के प्रति मन में एक तो बैठ गया था कि खेलना है और क्योंकि वो मुझे अच्छा लगता था। मुळातच खेळाची आवड जास्त असल्याने मी त्या सभासदांचा खेळ लक्ष देऊन पाहायला लागलो। जब वहाँ पे वो लोग आते थे, खेलते थे, तो मैं मुझे बहुत खेल का खेल मुझे बहुत पसंद था, तो मैंने मैं क्या करने लगा, वहाँ पे लोग आते हैं, खेलते हैं, तो मैं उनको बैठ के देखने लगा। साहजिकच याचा परिणाम माझ्या बालपणावर झाला। और जब वो लोग आते थे तो मैं खे उनका खेल देखने लगा ध्यान से। अनेक खेळाडू पाहण्याची मला रोज संधी मिळू लागली। मतलब मेरे को एक बेनिफिट हुआ कि हर खिलाड़ी, हर अलग अलग तरीके का खिलाड़ी आता था, खेलता था, तो मैं उन खिलाड़ियों को देखने देखता था। ये मुझे ये अपॉर्चुनिटी मिल गई कि मैं हर एक खिलाड़ी को देख सकता था। शाळा सुटली ना सुटली तोच धावत येऊन मी प्रथम ग्राउंडवर हजर होत असे। जैसे ही मेरी स्कूल छूटती थी या फिर ना भी छूटे, तब भी टाइम से मैं उस ग्राउंड पे पहुँच जाता था, खड़ा हो जाता था देखने के लिए। सर्व खेळात मला क्रिकेटचा खेळ फार आवडू लागला। बहुत सारे खेल वहाँ पे लोग खेलते थे, लेकिन जो क्रिकेट का गेम था वो मुझे अच्छा लगने लगा क्योंकि मैं रोज़ देखता था। या खेळानेच मला जास्त भुरळ पडली। अब मेरे अंदर इच्छा उत्पन्न होने लगी, किसकी? खेलने की। कधी कधी काही खेळाडू मग स्वतःला भरपूर खेळायला मिळावे म्हणून लवकर येत असत। कभी कभी क्या होता था कि जो खिलाड़ू थे, जो प्लेयर थे, वो लोग उनको मतलब भरपूर खेलने को मिले, उनको पूरा सेटिस्फेक्शन हो, इसलिए वो पहले टाइम से पहले आ जाते थे ग्राउंड में।
खेलने के लिए। कोणी नाही असे पाहून ते मला चेंडू फेकायला बोलवत। अब आसपास कोई नहीं है बट उनको प्रैक्टिस भी करनी है, that's why मैं ही उधर खड़ा रहता था। तो वो लोग मुझे बोलते थे तू बॉल को फेंक, तो मैं फेंकने लगता था। मी अशा कामासाठी नेहमीच तयार असायचा। वो मुझे बॉल फेंकने के लिए बोल रहे हैं और ऐसे काम करने के लिए मैं पूरी तरीके से एकदम रेडी था। आदला मागतो एका डोळा आणि देव देतो दोन। ये एक कहावत है कि अंधा मांगता है एक आंख लेकिन भगवान दो आंखें दे देता है। या संधीचा पुरेपूर फायदा घेऊन मी अधिक उत्साहाने आणि आनंदाने जितक्या जोरात बॉल टाकता येईल तितक्या जोरात तो टाकून सभासदाची दांडी उडवण्याचा प्रयत्न करत असत। मतलब कि वहाँ पे लोग आते थे खेलने के लिए और मैं वहाँ पे पहले कोई था नहीं, आ, तो प्लेयर्स पहले आ जाते थे टाइम से पहले, तो उनको प्रैक्टिस करनी थी, तो मैं उनको बॉल फेंक के देता था। और जब मैं बॉल फेंकता था तो ये मौका मेरे लिए बहुत अच्छा था। तो मैं क्या करता था कि बोलते हैं ना कहावत है, अंधा एक आंख मांगता है भगवान दोनों आंख दे देते हैं, वैसे ही हाल मेरे भी हुए। मुझे अपॉर्चुनिटी मिल गई और मैं बहुत जितना जोर लगा सकता था मैं उतना जोर लगा के बॉल को फेंकता था और बॉल को फेंकता था और आसपास के जो आ, लोग थे, ऑडियंस थी, वो मेरा देख के उनका उत्साह बढ़ाता था मैं। तो इस तरीके से आ, बहुत ही अच्छा मेरे को फील होता था और मैं बहुत ज़ोर से पूरा जोश के साथ मैं ये काम करता था। फिर क्या हुआ की माझा उत्साह पाहून मला उत्तेजन मिळावे आणि त्यांनाही खेळायला मिळावे म्हणून ते देखील मुद्दाम आउट होत। मतलब कि जो प्लेयर्स थे वो मुझे देखते थे कि मुझे बहुत एक्साइटेड है, मैं बहुत ज़ोर से एकदम अच्छे से बॉल फेंक रहा हूँ, जितना बल है उतना बल लगा के बॉल फेंक रहा हूँ। तो कभी-कभी वो प्लेयर मेरे लिए आउट भी हो जाते थे। फिर क्या हुआ, तेव्हा माझी छाती आनंदाने फुगत असे, क्योंकि मैं छोटा था ना, तो जब वो लोग को मैं आउट कर देता था तो मेरा छाती जो मुझे बहुत प्राउड होता था, मेरे को बहुत खुशी होती थी, बहुत गर्व होता था कि मैंने इनको आउट कर दिया। मी अधिक जोराने चेंडू फेकत असे और जब ऐसा होता था तो मैं और जोर से चेंडू को, जो बॉल रहता है उसको और जोर से मैं फेंकता था। मात्र जेव्हा इतर सभासद येत, जब बाकी सब सभासद लोग आते थे, तेव्हा नाईलाजाने त्यांना बॉल द्यावा लागे। अब जब बाकी सब लोग आ गए, ऑडियंस आ गई और बहुत सारे लोग आ गए जो जज करते हैं वो लोग भी आ गए, तब ऐसे मोमेंट में मुझे ना चाहते हुए भी मुझे उनको बॉल उनका पकड़ाना पड़ता था। तरीसुद्धा लांब उडालेला चेंडू धावत जाऊन आवळण्यात आणि तो लगेच उचलून फेकण्यात मी समाधान मानत असे। फिर भी मैं वहाँ पे सब उन लोगों के साथ में जब सब लोग खेलते थे तब मैं नहीं खेलता था, लेकिन फिर भी जब बॉल सपोज मेरे पास आ गया तो मैं दौड़ते दौड़ते जाता था और उनको उनका बॉल वापस करता था, फेंक देता था। इसमें मुझे बहुत मज़ा आता था। तरीसुद्धा फिर क्या हुआ कि आपणही यांच्याप्रमाणेच खेळावे अशी इच्छा मनात येई। कभी कभी मन में आता था कि जैसे ये लोग बॉल खेल रहे कैसे जैसे ये लोग क्रिकेट खेल रहे हैं, मुझे भी ऐसे क्रिकेट खेलना है, मुझे भी इनके जैसा बनना है। पुढच्या आयुष्यात क्रिकेट खेळाडू होण्याची खूण ठाण मी इथेच मनाशी बांधली। मैंने अगले साल ही डिसाइड कर लिया कि मैं क्रिकेटर बनूंगा, मैं खिलाड़ी, मैं खेलूंगा ये वाला गेम मुझे बहुत अच्छा लगता है। मतलब मन में मैंने ठान लिया था कि मैं तो यही करूँगा। प्रॅक्टिस संपल्यावर चेंडू गोळा करू लागले करू लागणे, मतलब कि जैसे ही सबकी प्रैक्टिस हो जाती थी ग्राउंड में, हर हर कोई प्रैक्टिस कर लिया तो मैं वो सभी बॉल्स को जमा कर लेता था। दूसऱ्या दिवसासाठी ग्राउंडवर पाणी मारणे और दूसरे दिन उस जो ग्राउंड था जहाँ पे लोग खेलते थे उस ग्राउंड को पे पानी फेंकने का फेंकना इत्यादि कामात मी ग्राउंड्स ग्राउंड्समनला आनंदाने मदत करत असे। मतलब पूरी खुशी से बिना कोई पैसे के मैं फ्री में ही जाता था और ग्राउंड में पानी भर डालना और बॉल्स जितने भी थे ग्राउंड में उन सबको जमा करना, ये सारा काम मैं फ्री में ही करता था। मतलब खुद ही खुद की खुशी से करता था। हे सर्व होत असता रात्रीचे सहा ते आठ वाजता माझे काका सर्व मुलांना एकत्र बसवून प्रार्थना शिकवत व अभ्यासाला बसवत। ये सब होने के बाद शाम रात को जो छः बजे से आठ बजे का टाइम रहता है, उस टाइम पे मेरे जो अंकल थे, मेरे जो काका थे, वो हम सभी बच्चों को बैठाते थे और भगवान की प्रार्थना करा करना और पढ़ाई करना सिखा सिखाते थे। त्यानंतर एक आनंदाची गोष्ट घडली। इसके बाद एक और अच्छी मेरे साथ जीवन में घटना घटी, बहुत ही अच्छी थी। माझ्या वडिलांची बदली परत पुण्यात झाली। कि मेरे लिए वो बहुत अच्छी न्यूज़ थी क्योंकि मेरे पिताजी की जो ट्रांसफ़र था वो वापस से पुणे में हो गई थी। माझ्या आईवडिलांना वाय एम सी ए मधील खेळाडूकडून माझ्या खेळाबाबत स्तुतीपर उद्गार ऐकू येऊ लागले। कि मतलब कि तेरा बेटा खेल रहा है, गेम खे, क्रिकेट खेल रहा है, ऐसा सबको मेरे माता पिता को पता चला। ते ऐकून त्यांना आनंद वाटे। उनको बहुत अच्छा लगा, अरे हमारा बेटा क्रिकेट खेल रहा है, अरे वाह, तो उनको बहुत खुशी होती थी मेरे माता पिता को। माझे वडील स्वतः वॉलीबॉल चैम्पियन होते और बाद में मुझे पता चलता है कि मेरे जो पिता थे वो वॉलीबॉल के चैम्पियन भी थे। त्यामुळे ते मला खेळात नेहमीच प्रोत्साहन देत और इसलिए उनको भी खेल पसंद था और मुझे भी, तो इसलिए मेरे पिताजी हमेशा मुझे मोटिवेट करते थे, मुझे प्रोत्साहन देते थे खेलने के लिए। एकदा दुपारी त्यांना जेवणाचा डबा घेऊन गेलो असताना त्यांनी मला दुकानात नेले व सहा रुपयात एक जुनी बॅट विकत घेऊन दिली। क्या हुआ कि एक बार मैं पापा को नहीं क्या मेरे पापा पुलिस में थे तो मैं गया उनको टिफ़िन लेके देने के लिए ना खाने के लिए दोपहर का नाश्ता खाना, तो उधर मेरे पापा मेरे को लेके दुकान पे चले गए और दुकान से मेरे को छः रुपये के बैट खरीद के दिए।
ती बॅट पाहून माझ्या आनंदात गगनात मावेना। मतलब बैट को देख के मैं इतना खुश हुआ, मेरा मतलब पूरे आसमान में मेरी खुशी छाई हुई है ऐसे मुझे लग रहा था, पूरा खुशी से मैं फूला समाया था। ती तसंच ती बॅट मी तसंच ती बॅट घेऊन मित्रांना दाखवत सुटलो। तुरंत बैट ली और फटाफट भागते हुए अपने फ्रेंड्स लोगों को मैं दिखाने के लिए पहुंच गया। त्यावेळेस वडिलांचा मासिक पगार अवघा चोवीस होता। और उस टाइम पे जिस टाइम पे मेरे पिता ने मेरे को बैट ली थी उस टाइम पे मेरे पिता पिता की मंथली जो सैलरी है वो चौबीस रुपये थी। माझे वडील अभ्यास व शाळा या बाबतीत या बाबतीत फारच कडक असत। स्कूल और होमवर्क इन चीज़ों में मेरे पापा बहुत ही स्ट्रिक्ट थे। एकदा मी शाळा चुकून ग्राउंडवर क्रिकेटच्या एक मित्रत्वाचा सामना पाहत बसलो होतो। एक बार क्या हुआ कि मैं अपना स्कूल छोड़ के ग्राउंड में चला गया क्रिकेट का, वहाँ पे लोग खेल रहे थे तो मैं वहाँ पे जाके देखने बैठ गया। वडील घरी आले, उस टाइम पे मेरे पिताजी आते हैं घर पे, तेव्हा त्यांनी मला पाहिले और मेरे पापा मुझे देखते हैं, व संतापाने छड्या मारत शाळेत नेऊन बसवले। क्या हुआ कि मैं क्रिकेट का उधर देख रहा था, स्कूल तो गया नहीं था, है ना, मन नहीं था नहीं गया, मैं क्रिकेट में चला गया। तो एक दिन क्या हुआ, मैं आपको तो पता है कि मेरे पिताजी स्कूल और होमवर्क के प्रति बहुत ही स्ट्रिक्ट। छड़ी ली उन्होंने और मेरे को छड़ी मारते हुए स्कूल पे लेके गए और वहाँ पे बैठाया। त्या क्षणापासून मी शाळा मात्र कधीच चुकवली नहीं। और वो एक ऐसा मोमेंट था सबके सामने छड़ी मारना, तो मैंने ठान लिया तब से मैंने कभी भी लाइफ में स्कूल को बंक नहीं किया। रोज रेगुलर स्कूल जाता था, रेगुलर, एक बार भी मैंने चूक नहीं की, रेगुलर जाता था। एकोणीसशे पंचेचाळीस साली भारतात ऑस्ट्रेलियन सर्व्हिसेसचा एक क्रिकेट संघ पुण्यात आला होता। एक बार क्या हुआ, 1945 में भारत में ऑस्ट्रेलियन सर्विस का, वहाँ से ऑस्ट्रेलिया लोग हैं ना, वहाँ का एक क्रिकेट का ग्रुप हमारे पुणे में आता है। पूना क्लबच्या ग्राउंडवर त्यांची एक मॅच झाली और उस ग्राउंड में उनकी मैच चल रही थी। या सा सामन्याला अर्थात तिकीट होते व मैदानावर गोलाकार कणात घालण्यात आलेली होती। इस इसको देखने के लिए जो जो सामना था V S India V S Australian, इसका पैसे भी थे, टिकट लेनी पड़ती थी और मैदान में उधर पूरा गोल गोल था और वहाँ पे हमको रहना था। त्या हमको नहीं, मतलब वो लोग खेलने के लिए उनका बना था। त्यामुळे आत जाण्याचे सर्व मार्ग बंद होते, मतलब कि पूरा एकदम बाउंड्री टाइप का करके रखा था, तो हम लोग ऐसा चढ़ के भी देख नहीं सकते थे। हमको टिकट ही लेना पड़ेगा और कोई ऑप्शन नहीं था। हम उनका गेम तभी देख पाएंगे जब हम टिकट लेंगे, और कोई ऑप्शन नहीं। तो ऐसे मोमेंट में क्या हुआ, और उनकी मैच होने लगी। या सामन्याला आता तिकीट होते। तो अभी उनकी मैच थी और हमको तो एंटर करने को मिलेगा नहीं because पैसे लगते हैं टिकट की। ही मॅच तर पाहायलाच पाहिजे। मैंने ऐसा सोचा कि मुझे ये मैच देखना है, मुझे ये मैच क्या करना है, देखना है। आणि तीही फुकटात, मतलब कि एक रुपये भी लगना नहीं चाहिए और मेरे को ये पूरा मैच देखना है, पर मैं जाऊंगा कैसे? म्हणून माझी धडपड सुरू झाली की अब मैं कैसे करूँगा, कैसे पहुँचूंगा, वो भी फ्री में मुझे देखना है, उधर तो अंदर नहीं ले रहे हैं, टिकट के बिना जाने ही नहीं दे रहे। सुदैवाने हा प्रश्न ग्राउंडच्या बाजूला असलेल्या मोठ्या मोठ्या झाडांनी सोडवला। लेकिन ग्राउंड के इधर ये बहुत बड़े बड़े पेड़ थे और जब मेरे को लगा कि मैं फ्री में वो उनका गेम देख लूँ तो मैं उस पेड़ में चढ़ने का सोचा। माझ्या काही मित्रांसहित झाडावर बसून मी दिवसभर मॅच पाहत होतो। तो मैंने क्या किया, मैं और मेरे जो फ्रेंड्स लोग थे, हम लोगों ने मिल के वो जो पेड़ था ना ग्राउंड के इधर, जिधर से क्रिकेट का सब दिख रहा था, हम लोग उस पेड़ में चढ़ गए और फ्री में क्रिकेट का मैच देखने बैठ गए। आणि अजूनही वाटते की पुन्हा एकदा तसेच झाडावर चढावे आणि तिथूनच मनसोक्त मॅच पाहावी। और हम लोग आज भी मुझे ऐसा फील होता है कि मैं उस पेड़ में, वैसे ही पेड़ में चढ़ूं और फ्री में मैच देखूं, वो एक्सपीरियंस ही अलग था मेरे लिए। मी आणि माझे मित्र मॅचचे वर्णन आमच्या बुद्धीप्रमाणे जोरजोरात हातवारे करून इतरांना ऐकवत असू। और मैं और मेरे जो मैं और मेरे जो फ्रेंड्स थे, हम लोग मिलके पूरे गांव में, मतलब हर जगह ना, बहुत जितना हमारा दिमाग था उतने हिसाब से हम लोग ताली बजाते हुए, जितना उतना हम लोग एक्सपी-, अपना एक्सपीरियंस शेयर कर रहे थे सबके साथ में। दिवसाचा खेळ झाल्यावर कोणी झेल कसा घेतला, कसा सोडला, दांडी कशी उडाली, चौकार कसा मारला याची रसभरीत चर्चा करत आम्ही चालत चालत घरी परत असू। मतलब कि मेरे जो फ्रेंड थे और हम लोग थे, अरे उसने मस्त मारा, अरे उसकी बैटिंग क्या कमाल की, अबे उसकी बॉल क्या थी, क्या भाग रहा था बंदा, क्या विकेट था, ये सारे ऐसे बातें हम लोग करते करते आपस के हम सभी ग्रुप लोग ऐसे आते हैं घर पे। ही मॅच पाहिल्यावर तिचा माझ्या मनावर फारच परिणाम झाला। ये मैच देखने के बाद मेरे मन में तो दिलो दिमाग में बस वो मैच ही भरा था। विशेषतः मॅच संपल्यावर खेळाडूच्या स्वाक्षऱ्या घेण्यासाठी जी झिम्मड उडते तेव्हाचे हे दृश्य काळजात भिडले आणि काही खेळाडू आनंदाने स्वाक्षरी देत होते। मतलब कि मैच खत्म होने के बाद नहीं क्या सिग्नेचर करते हैं, तो सब लोग वैसा कर रहे थे। तर काही नकारत होते, कुछ लोग अपना सिग्नेचर नहीं दे रहे थे। हाँ सर्व मतलब कि वो लोग नहीं क्या न्यूज न्यूज वाले जाते हैं तो सिग्नेचर, कोई ऑटोग्राफी लेता है, तो ऐसा कोई दे रहा था ऑटोग्राफी, कोई नहीं दे रहा था। हा सोहळा पाहून मनात आले, ये सब देख के मेरे मन में आता है की आपणही एक मोठे खेळाडू व्हावे, मग आपल्या भोवती असे स्वाक्षरीसाठी गर्दी होईल कि एक दिन मैं भी ऐसे ही बन जाऊं, एक बड़ा क्रिकेट क्रिकेटर बन जाऊं, बड़ा खिलाड़ी बन जाऊं और मेरे भी आसपास लोग आ, मेरे मेरा ऑटोग्राफी लेने के लिए आएंगे, मैं भी साइन करूंगा।
बसू ब, बस तेव्हापासून स्वाक्षरीच्या तालमीला सुरुवात झाली। मतलब कि मेरे को भी साइन करने का है, मेरे को भी ऐसा करने का है, मेरे मन में चालू हो गया। विशेष म्हणजे वर्गात गणिताच्या तासाला वहीची अनेक पाने माझ्या स्वाक्षरीने भरू लागली। जब भी मैथ्स का लेक्चर होता था तो मैं क्या करता था, मैं अपनी मेरे जो साइन है है ना, स्वाक्ष साइन को स्वाक्षरी बोलते हैं मराठी में, तो मैं वो साइन करना चालू कर दिया कि मेरी साइन अच्छी हो जाए, इसलिए क्योंकि मेरे को एक दिन अच्छा ऑटोग्राफी देने का है, इसलिए मैं ऐसा कर रहा था कि मैं भी एक दिन बड़ा खिलाड़ी बनूंगा। मेजॉरिटी जो मेरी नोटबुक थी, आधे से ज़्यादा तो लेक्चर में मेरा साइन से भर जाता था। और फिर क्या हुआ कि जर चुकून माकून शिक्षकाचे माझ्याकडे लक्ष गेलेच, मतलब गलती से भी अगर मेरे टीचरों ने मेरी ओर ध्यान दे दिया व मला प्रश्न विचारलाच तर न कळत माझ्या तोंडातून हाउस that असे उत्तर बाहेर पडे। जब अगर मुझे उन, उन्होंने मुझे मुझसे क्वेश्चन पूछ लिया और अगर मैंने नहीं दिया तो हाउस that कैसे हुआ ये ये क्वेश्चन, मतलब ये उत्तर मेरे से पड़ता था कि हाउस that मतलब कैसे हुआ ये। उद्गार ऐकून वर्गात एकच हसा होई आणि माझी मान लाजेने खाली होई। मतलब हर कोई हंसने लगता था, अरे इसका ध्यान तो साइन में है और अचानक से कोई सर आते हैं क्वेश्चन पूछते हैं और मैं हाउस that बोलता हूँ कि वो कैसे हुआ, तो सब लोग मुझ पे हंसने लगते थे। और जब मुझ पे हंसने लगते थे सब लोग तो मेरी शर्म के मारे मेरी मुंडी नीचे हो जाती थी। पण हीच लाजेने खाली घातलेली मान मी जेव्हा थोड्याच दिवसांनी आंतरशालेय सामन्यात शंभर धावा केल्या तेव्हा सर्वांच्या डोळ्यातील कौतुकाचे भाव पाहण्यासाठी अभिमानाने वर झाली। क्या हुआ कि जब स्कूल में हमारा गेम का आता है ना, तब हम स्पोर्ट्स में मैंने हंड्रेड बार रनिंग की और हंड्रेड, तो इसलिए सब लोग देख के मुझे सबको प्राउड फील हुआ और सब लोग मेरी ओर गौरव से अभिमान से पूरा देखने लगे। माझे नाव मोठ्या अक्षरात शाळेच्या बोर्डवर झळकले और सब लोगों ने मेरी तारीफ की और मेरा बोर्ड में बढ़िया बड़े अक्षरों में मेरा नाम लिख दिया। विद्यार्थ्यांनी आणि शिक्षकांनी माझ्या पाठीवर शाबासकीची थाप दिली। सब लोगों ने क्लैप किया और मुझे शाबासकी दी, मुझे मेरी तारीफ की। त्यावेळी प्रथम मला क्रिकेट खेळत असल्याबद्दल धन्य धन्य वाटले, क्योंकि उस टाइम मैंने जो क्रिकेट खेला था तो उसका मुझे बहुत thanks feel हुआ कि इस क्रिकेट की वजह से यार मेरे को तो सब मेरे को इतना रिस्पेक्ट दे रहे हैं, मेरा सम्मान कर रहे हैं, मुझे बहुत अच्छा लगा। माझ्या मनात क्रिकेटचे बीज पेरले गेले आणि उगवले ते असे। और इस तरीके से मेरे मन में आ, क्रिकेट खेलने का ख्याल आया और इस तरीके से मैं इस आगे बढ़ता रहा, क्योंकि मुझे इस तरीके से प्रेरणा मिलती गई। तो इस तरीके से मेरे मन में क्रिकेट का खेलने का ये बीज निर्माण हुआ। तो ये थी मेरी स्टोरी। I hope कि बच्चों आपको मेरी स्टोरी पसंद आई होगी। चंदू बोर्डे मेरा नाम है और बीज पेरले गेले ये लेसन मैंने लिखा है। I hope कि आपको कोई क्वेश्चन होगा मेरी स्टोरी से रिलेटेड, आप मुझे ज़रूर करिएगा और कोई भी डाउट है आप हमें ज़रूर करिएगा, कमेंट में आप ज़रूर हमें रिप्लाई बताइएगा। ठीक है, मिलते हैं नेक्स्ट लेसन में।